बच्चे फंस गए। मंडे मर गए यार। कितने गिरी?
Rainbow 7 चैनल की ओर से मदन गोपाल का सतरंगी नमस्कार। Himachal Pradesh के Kinnaur डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक भारी landslide हुआ है, जिसके चपेट में आने से नौ लोगों की मौत हो गई है और तीन लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं, जिनकी लिस्ट में थोड़ी देर में बताने वाला हूं। और मिली जानकारी के मुताबिक जो Kinnaur डिस्ट्रिक्ट है उसके बटसेरी के गुस्सा बटसेरी के गुस्सा के पास landslide होने से चितकुल से सांगला पर ये बहुत प्रसिद्ध डेस्टिनेशन है, चितकुल से सांगला की ओर आ रही जो tourist की गाड़ी है वो landslide की चपेट में आ गई। गाड़ी पर पत्थर गिरने से नौ जगह ऑन the spot उनकी डेथ हो गई है और तीन गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। और गाड़ी में सवार जो पर्यटक है दिल्ली और चंडीगढ़ से बताया जा रहे हैं और जो हिमाचल घूमने आए थे। और हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस और प्रशासन मौके पर पहुंच गई है, लेकिन जो रेस्क्यू टीम है वो भी पहुंच गई है, लेकिन लगातार ऊपर से गिर रहे पत्थरों की वजह से ये रेस्क्यू कार्य है वो चालू तो अब अब तो चालू कर दिया गया, उस समय तत्काल चालू नहीं किया जा सका है। आपको बता दें कि बटसेरी के जो स्थानीय लोकल है, लोकल्स लोग हैं, वो पुलिस के साथ भी कंधा मिलाकर रेस्क्यू में जुटे हुए हैं। और इस landslide की वजह से बसपा जो रिवर है उस पर करोड़ों का पुल टूट गया है और जिसके कारण गांव का संपर्क देश दुनिया से कट गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार पहाड़ी से जो landslide हुआ है उससे चट्टान गिरने से कई जो वाहन है वो क्षतिग्रस्त हुए हैं। वहीं अब मेरी सलाह सुन लीजिएगा, यात्रा करने से पूर्व जहाँ की यात्रा कर रहे हैं, जहाँ landslide ज़्यादा होता है, तो अपने होटलियर से पूछे, होटल बुकिंग की है या पैकेज बुक किया उससे पूछे कि landslide की क्या हालत है, क्योंकि Himachal Pradesh के अंदर बारिश होने की वजह से landslide अक्सर होते रहते हैं। तो ऐसी जगह यात्रा न करें जहाँ landslide ज़्यादा होते हैं।